सेगमेंट की जो दिग्गज कंपनी है Polycab, उसने अपने Q4 के नतीजे जारी कर दिए हैं। मुनाफे में सालाना आधार पर 32% की ग्रोथ है और मार्जिन भी 12% से बढ़कर 14% पर हो गया है। केबल बिजनेस में जो वॉल्यूम ग्रोथ रही है वो मजेदार रही है और उससे आय को सपोर्ट मिला है। नतीजों पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं कंपनी के CFO Gandharv Tongia और कंपनी के MD Inder Jaisinghani. Inder ji, Gandharv ji, आप दोनों का बहुत शुक्रिया, स्वागत है ET Now Swadesh पर। पहले तो इतने बढ़िया नंबर्स, आप दोनों को बहुत बधाई। लेकिन गंधर्व, शुरुआत हम आपसे करना चाहेंगे क्योंकि आप ना पैसे रुपए वाला जो चीज़ है सब मैनेज करते हैं, आप फाइनेंस को आप अच्छे से देखते हैं। तो जो मार्जिन का जो फिगर आपने रिपोर्ट किया है वो उसमें दो सवाल है आपसे। आप ये बताइए कि क्या जो रॉ मटेरियल जो थोड़े से सस्ते हुए थे, क्रूड भी जो सस्ता हुआ था, क्या उसके सस्ता होने का आपको फायदा मिल रहा है मार्जिन इंप्रूव करने को लेकर? एक तो ये चीज़ है। दूसरी, आप ये बताइए कि आपने ना गाइडेंस को बीट किया है, अगर हम FY23 की अगर टोटल बात करें तो क्या आप इसको आगे और रिवाइज करेंगे क्या?
बिल्कुल, पहले मैं आपके दूसरे सवाल का जवाब दे देता हूँ।
जी
ये हमारी कंपनी के इतिहास में बेहतरीन सालाना टॉप लाइन और बॉटम लाइन रहा है। चौथी तिमाही कंपनी के इतिहास में सबसे बेहतरीन तिमाही रही है टॉप लाइन और बॉटम लाइन में, क्योंकि टॉप लाइन में अच्छी बढ़ोतरी हुई है, उसको ऑपरेटिंग लेवरेज पे भी फायदा मिला है और लगभग लगभग 13% का हमारा एबिटा मार्जिन रहा है पूरे वित्तीय वर्ष का। जहां तक गाइडेंस की बात है, हम लोग 20,000 करोड़ के टॉप लाइन पर काम कर रहे हैं, जो हम FY26 तक अचीव करना चाहते हैं। ये काम हमने FY21 के खत्म होने के बाद चालू किया था। इसके लिए हमें BCG Boston consulting group भी साथ दे रहा है और हम कॉन्फिडेंट हैं कि हम लोग आगे जाके 20,000 करोड़ का टॉप लाइन FY26 तक अचीव कर लेंगे। जहां तक लागत की बात है, जहां तक रॉ मटेरियल के कॉस्ट की बात है, जनरली हम लोग जितना भी मूवमेंट होता है रॉ मटेरियल का, उसको हमारे एंड कस्टमर को पास ऑन कर देते हैं। हम हमारे पास में उसका कोई बड़ा हिस्सा अपने पास रखते नहीं है। हमें लगता है आगे के सालों में भी हम इसी तरीके से काम करते रहेंगे और केबल एंड वायर बिजनेस के अंदर एबिटा मार्जिन 11 से 13% के बीच में आता रहेगा।
ओके, चलिए इस बीच हमारे साथ कंपनी के MD Inder Jaisinghani भी मौजूद हैं। इंदर जी नमस्कार, मैं पूजा त्रिपाठी बोल रही हूँ। ये प्री इलेक्शन ईयर भी है तो उस पर भी आपसे थोड़ा व्यू लेना चाहेंगे, क्योंकि हम देखते हैं कि एक्सपेंडिचर सरकार की तरफ से काफ़ी ज़्यादा है, इंफ्रास्ट्रक्चर पर फोकस बना ही हुआ है। तो FY24 के लिए केबल सेगमेंट की अगर स्पेसिफिकली बात करें तो डिमांड सिनेरियो कैसे देख रहे हैं आप?
डिमांड सिनेरियो तो अच्छा है, मतलब इतने गवर्नमेंट के, सेंट्रल गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट आ रहे हैं तो काम तो काफ़ी है, अभी आएगा भी, बट हम लोग अपनी ग्रोथ 18% मैक्सिमम 20% की काउंट कर रहे हैं।
ठीक है इंदर जी, अगला सवाल भी देखिए आपसे ही होगा। एक्चुअली आपकी जो पहचान है कंपनी की Polycab, वो वायर से केबल से ज़्यादा है, लेकिन मैंने भी हाल फिलहाल ना मैंने खुद के घर में पंखा लगवाया है Polycab का, सीलिंग फैन, वो भी। आपसे ज़रा ये जानना चाहेंगे कि अभी जो टोटल आपका प्रोडक्ट मिक्स है उसमें केबल एंड वायर का हिस्सा कितना है, पंखे वाला जो आपका एक सेगमेंट है जिसमें आपने आप ठीक ठाक आप उम्मीद करते हैं कि आप वहाँ पकड़ बढ़ा रहे होंगे, उसका कितना हिस्सा है, जरा इसके बारे में आप राय देना चाहेंगे। और दूसरी चीज़ ये बताइए कि कुछ अब नए जो ग्रोथ एरियाज आपके होंगे वो क्या होने वाले हैं यहाँ से।
हमारा बेसिकली केबल का रेशियो एवरेज 82-83% है और 10% हमारा FMEG का है और बाकी हमारी एक्सपोर्ट का है। और आगे चल के हम लोग जो हिसाब से काम कर रहे हैं, जो हिसाब से मतलब कैपेसिटी डाल रहे हैं, हमारे हिसाब से कमिंग 3-4 साल में हम FMEG की अपनी ग्रोथ को 28-30% तक ले आएंगे, 28 to 30% हम ले आएंगे। उसमें भी बढ़ोतरी अच्छी होगी एंड ओवरऑल भी ग्रोथ कंटिन्यूस होगी।
ओके गंधर्व, मार्जिन को लेकर क्या आउटलुक बन रहा है आपका? FY23 में हम देख रहे हैं कि मार्जिन जो है वो करीब जो गाइडेंस दी थी उसके ऊपर ही आए हैं। अब आने वाले क्वार्टर के लिए क्या आप उसमें कुछ रिवीजन करेंगे?
हमारे बिजनेस को देखने के लिए दो हिस्सों में बांटना चाहिए। जहाँ तक केबल एंड वायर की बात है, हम लोग लगभग 11 से 13% के एबिटा मार्जिन में काम करते रहे हैं। हमें लगता है कि आगे के सालों के लिए भी हमें वही अज्यूम करके काम करना चाहिए। जहाँ तक FMEG business की बात है, हमें लगता है कि FY26 तक हम लगभग 10 से 12% एबिटा मार्जिन में पहुंच पाएंगे और हर साल उसमें बढ़ोतरी होगी। इसकी वजह से कंबाइंड लेवल पे एबिटा मार्जिन आगे के सालों में मजबूत दिखता है।
ठीक है, अब गंधर्व आपसे जानना चाहेंगे, आप ये बताइए कि यहाँ पर तो डोमेस्टिक मार्केट में आपके पैठ काफ़ी मजबूत हैं और चूंकि अगर हम मार्केट कैप की आपकी कंपनी की बात करें तो 50,000 करोड़ रुपए से ऊपर की मार्केट कैप हो गई है, 4,000 करोड़ रुपए से ऊपर की आप सेल्स क्लॉक कर रहे हैं। किन नए ज्योग्राफीज में, किन एरियाज में, कहाँ पर आप टारगेट कर रहे हैं और भारत के बाहर क्या एक्सपोर्ट भी आप ज़्यादा करने की योजना बना रहे हैं, कोई आपने टारगेट सेट किए हैं?
बिल्कुल, हमने जब प्रोजेक्ट लीप पे काम करना चालू किया था लगभग 2 साल पहले, जब हमारी महत्वाकांक्षा थी कि जो इंटरनेशनल बिजनेस है, एक्सपोर्ट बिजनेस है, लगभग 10% हमारी टॉप लाइन को कंट्रीब्यूट करना चाहिए। गए साल में हमने लगभग 9.8% एक्सपोर्ट्स का कंट्रीब्यूशन किया है टॉप लाइन में। लगभग 1400 करोड़ का हमारा एक्सपोर्ट्स का बिजनेस था। हमें काफी अच्छी प्रेजेंस इस समय मिल रही है यूएस में, EU में, ऑस्ट्रेलिया में। हमारे पास लगभग लगभग सारी अप्रूवल जो चाहिए होती है यूएस की वो है। बाकी ज्योग्राफीज की हम लोग अप्रूवल्स लेने की कोशिश कर रहे हैं। हमारे पास काफी बड़ी R&D team है, करीब 200 लोग हमारे R&D में काम करते हैं और बैकवर्ड इंटीग्रेशन जैसे हमारी क्वालिटी और अवेलेबिलिटी के बारे में हमें जाना जाया जाता है और हमें लगता है कि आगे के सालों में भी एक्सपोर्ट्स हमारा मजबूत पिलर रहेगा ग्रोथ के लिए।
ओके, चलिए गंधर्व जी, इंद्र जी, आप दोनों का ही बहुत बहुत धन्यवाद हमें समय देने के लिए, नतीजों पर और आगे की ग्रोथ योजनाओं पर भी डिटेल में विस्तार में हमारे साथ चर्चा करने के लिए और आने वाले तिमाही के लिए भी all the very best sir.